नमस्का, मैं होसासी आयो जर्खन की टॉप 25 पर मोख खबर जानते हैं पानसो पदो समेत अने खाली पदो को भरने की करवाही हो रही है ये बाते मुख्य मंत्री हमान सुरे ने मंगलवार को प्रजेक्ट भवन में खोटी अजमसेत पूर के कल्यान गुरुकूल से प्रसिक्षित 238 छात्रों को नियुक्ति पत्र परदान करते हुए कही सीम ने छात्रों को बेतर भविस के लिए सुपकमनाय दी बता दे मुख्य मंत्री ने कहा कि अब तक लगभग 600 चिकित्स को 24 खेल पदा दिकारियों 40 खिलाडियों की सिदिन युक्ति हो चुकी है जे टेट अभियार्थियों ने सुपा मांग पत्र जार्खन सिक्षक पत्रता परिक्षा जे टेट आयोजीत कराने को लेकर प्रसिक्षित सिक्षक संग ने सोमवार को राजभवन के समक सात्ति पूर्ण धारना परदोसन किया इसके साथ ही राजेपल के नाम एक सुत्री मांग पत्र सोपा इसके अलावा प्रसिक्षित सिक्षक संग के प्रतिनिधी मंडल ने सिक्षा मंत्री जगनात महतो और क्रिच्षी मंत्री बादल पत्र लेको भी जे टेट के आयोजीन के लिए मांग पत्र सोपा बतादे प्रसिक्षित सिक्षक संग के परदेश अध्यक्ष महिपाल महतों ने बताया कि वर्स 2016 से अब तक जार्खन में सिक्षक पत्रता परिक्षा काउजन नहीं किया गया है हजारो अभियार्थी सिक्षक प्रसिक्षण प्राप्त कर चुके हैं लेकिन परिक्षा नहीं होने से अभियार्थी माईوس है परतिनी धिमंडल ने जल्द से जल्द परिक्षा कह ज़यन को लेकर मांगपत्र सोपा सहायक पुलिस कर्मियों ने रख्त दान किया जारखन के 25 सहायक पुलिस कर्मियों कांदूल रांची के मुराबादी मैदान में पिछले 9 दिनों से जारी है बता दे आंधी और भारीबारिस के बाश्यूद सहायक पुलिस कर्मियों अपणी मांगों के समर्थन में लगातार सरकार तक अपनी बात पहुचाने की कोशिस कर रहे हैं बतादे मंगलवार को 2004 अधिक सायक पुलिस कर्मियों ने मुराबादी मैदान में रखदान किया और सरकार को यह चतावनी दी की जल्द से जल्द अगर उनकी मांग नहीं मानी गई तब वे गांधी के रास्ते को छोड़ कर भगत सिंग के रास्ते को अक्तियार करेंगे बतादे मंगलवार को अधिलन कारी पुलिस कर्मियों ने खोद से ही पहल कर मुराबादी मैदान में रखदान सिविर का वजन करवाया और बढ़ चरकर रखदान किया दुरगा पुजा से पुर्व परासिक्षको को मिलेगा तोफा सिक्षा मंत्री एकिकरित परासिक्षक संगहर्च मोर्चा का सिष्ट मंडल मंगलवार को मंत्री जगनात मतोस मिला बतादे सिक्षा मंत्री ने दुर्गा पुजा के पूर्व परासिस्कों को तोफा देने का स्वासन दिया है बिहार मोडल पर अधारित नियमावली पर तैयार परारूप सिस्ट मंडल को नहीं दिया गया पतादे मंत्री ने बताया कि कुछ बिंद्यों पर वे अभी अमतिम निस्कार्श को नहीं पहुचे हैं इस पर विभागे सची और पतादी कारियों से बीमर्श कर रहे हैं परारूप पर अमतिम निर्नाई के लिए मोर्चा के सिस्ट मंडल को दुर्गा पुजा के पूर्व बुलाएंगे और दुर्गा पुजा का तोफा राजे के परासिश्कों को देंगे जारखंड में नौमबर में खुल सकते हैं पहली से पांचवी तक के स्कूल जारखंड के अभिभागों के लिए बहुत बड़ी खबर है बतादे हमनसुरेन की सरकार पहली से पांचवी कक्षा तक के स्कूलों को खोलने पर विचार कर रही है पर देश के बीत मंत्री रामेशर उरावने यजनकारी दी है उन्होंने कहा है कि इस बावत मुख्य मंत्री हमनसुरेन काफित से पांचवी कक्षा तक के स्कूलों को पिछले माही नहीं खोल दिया जा चुका है अपात्र ब्यक्ति अपना राशन कार्ट करे सरेंडर ज्यारखन की राजधानी राशी जिले में वैसे ब्यक्ति जिन्होंने अपात्र होते हुए भी अपना राशन कार्ट बनवा रखा है वो जल्द से जल्द अपना राशन कार्ट जामा कर दे नहीं तो ऐसे लोगों को चीनहित कर करवाई की जाएगी बतादे राशी डीसी चावी राशी डीसी चावी राशन कार्ट बनवा रखा है उनके पास 30 अक्टूबर 2021 तक का समय है नेधारित तिथी से पहले वैसे ब्यक्ति अपना राशन कार्ट जिला आप पूर्ति कर्याले में जामा कर सकते हैं गुमला सहर नो पार्किंग जोन घोसित गुमला सहर की ट्रेफिक वेवस्ता को लेकर पर ससने कला रुक्त अपनाया है बतादे गुमला सहर को नो पार्किंग जोन घोसित कर दिया गया है अब बीच सड़क पर बस से नहीं रुकेंगी नहीं बीच सड़क पर बस खड़ी कर प्रयातरी बैठाया या उतारा जाएगा बतादे यहां तक कि सुबह 8.00 से रात 8.00 तक किसी विद्धुकंदार को मालवाहक वहन खड़ी करके समानों की लोडिंग वह अनलोडिंग नहीं करनी है अगर ऐसा करते कोई पकड़ा जाता है तो मोटर वहन अधिनियम के तहत करवा आता है वहीं बॉस ओनर ने इस नियम का विरोध किया है जारखन के राज्यपाल हेमन सरकाल से टकराव नहीं चाहते राज्यपाल अबेस बैस ने कहा है की जन जातिये प्रमर्श दात्री परिशत के गठन में राज्यपाल की भूमका खत्म कर दिगाई है जो गलत है टी एस सरकार विकास का काम करें, राजी के विकास के लिए वे प्रोटोकॉल तोड़ कर भी स्वहयोग करने को तयार हैं, एक सवाल के जबाब में उन्होंने कहा कि वे सरकार से ठक्राव नहीं स्वहयोग करना चाहते हैं, वे सरकार को प्रामर्ज ही दे सकते हैं, करना या नहीं करना उनके हाथ में हैं पता दे उन्होंने यह भी कहा कि मुख्यमंत्री हमन सुरेंच से भी उनकी बात चित हुई है वे भी राज का विकास करना चाहते हैं सो रोजगार के लिए सरकार दे रही 25 लाख तक कारीन मुख्यमंत्री तकनीकी या अध्योगिक प्रसिक्षन ले चुके युगा यदि सो रोजगार करना चाहते हैं तो उनके लिए सबसीडरी अधारित 25 लाख रुपे तक कारीन देने की योजना राज सरकार ने शुरू की है बता दे वे इस योजना का लाव लेकर आपना खोद का काम दुकान इत्यादी शुरू कर सकते हैं या जनकारे मुख्यमंत्री हमान सुरे ने मंगलवार को प्रजेक्ट बॉन में चात्रों को नियुक्ती पत्रपदान करते हुए कही मुख्यमंत्री ने उमीद जताई की ये प्रसिक्षित युवक आने वाले दिनों में ना सिर्फ अपने लिए बलीक दोस्रों के लिए भी रोजगार का दरवाजा खोलेंगे ज़ारखन में करोना के एक भी नए केस नहीं मिले हैं बतादे ज़ारखन में कुल एक्टिव केस की संख्या नबवे हैं भारत में 19,000 एक्टिव केस की संख्या दो लाख 49 या 691 है तामिल लाड़ू से पच्छमी सिम्भूम की 10 जोतियों की हुई घर वापसी मुख्यमंतरी हमांसुनन के निदेश के बाद पच्छमी सिम्भूम की 10 जोतियां तामिल लाड़ू के त्रिपूरा से 6 खन वापस लॉट आई है पतादे सभी तिरपूरा में के पी आ तीन कंपनी में काम करने गई थी लेकिन वहाँ भासा की समस्या होने पर उन्हें काम करने में परिचानी होने लगी इसके बाद यूतियों ने वापस आने के लिए स्रम विभाग के अंतरगत राजे प्रवासी नियंतरन कक्ष से मलत मामले की जनकारे मिलने के बाद मुख्यमंत्री ने स्रम विभाग और नियंतरन कक्ष को यूतियों को वापस लाने का नियदेश दिया केंद्र और यूपी सरकार को चुड़ी भेट करेगी महिला कॉंग्रेस महिला कॉंग्रेस के अंदर सरकार और यूपी सरकार को चूड़ी भेट करेगी बता दे अखिल भारतिये महिला कॉंग्रेस कमिटी के अधियक्स नेटा डी सूजा के नेदेश पर जारकन परदेश महिला कॉंग्रेस कमिटी के अधियक्स गुंजंग सिंग ने सभी जीला महिल कॉंग्रेस कमिटी को निदेश दिया है बता दे उतर परदेश के लखीमपूर में आंधुलनकारी किसानों के निर्मा महत्या और कॉंग्रेस के प्रियांका गांधी के साथ धका मोकी के साथ गिरफतारी के खिलाब इसकरवाई का निना लिया है पुलिस मुख्याले से मिली सिकायतो की ततकाल जाच का आदेश को गंभीता से लेते हुए करवाई का अदेश दिया है जार्खन पंचाज चुनाव के लिए यूपी से 50 शेर बैलेट यूनिट मंगाई जाएगी राजन निर्वाचन आयोग डाक्टर डी के तिवाली ने कहा कि जार्खन में पंचाज चुनाव कराने के लिए उतर परदेश से बैलेट यूनिट मंगाई जाएगी राजन में चुनाव के तियारी के अमतिम चरण में है राजन निर्वाचन आयोग COVID-19 संक्रामन की असंका के मदनजार 50 शेर बैलेट यूनिट की जरूरत है हाली में पंचाज चुनाव कराने माले उतर परदेश से बैलेट यूनिट म खोला जा रहा है इसके लिए कोलकाता इस्थी नेशनल इंस्चुट आफ टेकनिकल टीचर्स ट्रेनिंग और रिशर्च इने सेंटर खोलने पर अपनी समत्ती परदान कर दी है बतादे जारखन में समाने वीवी के सिक्षको को प्रसिक्षन औरियन्टेंशन वा रिफ्रेश कोर्स के लिए रांची बीवी में मानव संसाधन विकास केंद्र है लेकिन तक्निकी संस्थानों ने सिक्षको के लिए कोलकाता या फिर अने जगों पर जाना परता था सेंटर के अस्थ अपना की जिमिवारी उच्व तक्निकी सिक्षा विवाग को दी गई है बीजली सब एस्टेशन में डगायती का पुलिस ने किया खुला सा ज़ारखन के बोकारों जिले के ललपनिया के तिलाया स्थीत निर्वाना धिन बिधूत सब एस्टेशन में बीते 22 सितंबर की रात हुई डगायती का पुलिस ने उदभेदन कर लिया है बताद धनबाद के महुदा में छापे मारी कर पांच अपराधियों को पूलिस ने दबोचा है जिनकी निशान देही वा कबुल नामा कैधार पर पूलिस ने मामले से जुड़े कई अहम बिंदुओं का निप्टारा किया बताद बाली डी छेतर के बाईया इस्थीत एक फैक्टरी से चोरी हुई मामले की बरामदगी भी की गई है जिसमें टांसफर्मर को छतिगरस्त कर निकाले गए कौपर, क्वाईल वा बिली के तार सामिल है देवघर जिले से आठ साइवर अपराधी गिरफतार पेमेंट गेमिंग एप से उड़ाते थे पैसा जारखन के देवघर के साइवर थाने के पुलिश ने पेमेंट और गेमिंग एप के जरिये ठगी करने वाले आठ साइवर अपराधी को गिरफतार किया है बतादे इनके पास से आठ मोबाइल पंदर सिम कार्ड और चार एटीम कार्ड बरामत किये गए हैं गिरफतार साइबर अपराधियों में मोहनपूर्थाना छेत्रिक के लतास से गाउं के विकास यादो एकांत कुमार कल होडिया के भविसे कुमार, गुड्डू, देवानन्द वा, टुन्टुन तथा फरकासिमर गाउं के टीकु मंडल वा बवलु कुमार सामिल हैं जारखन में हर साल बैधनात महोत्सव सोमवर को दिल्ली में गोडा सांसर डाक्टर निशिकान दुबे के सा सांस्कृतिक मंत्राले के सची गोविंद मोहन समेत और अधिकारियों की बैठक हुई इन भासाओं को बढ़ावा देने के लिए कई कारिकरम होंगे निना लिया गया कि देवघार में परते एक वर्ष बैदनात महोच सव आयोजीत कराने के लिए संस्क्रितिक मंत्रा लाइफ़ांड मुहाईया कराएगा इसका आयोजन महासिवरात्री के आसपास होगा 75 घंटे में रांची के डाक्टर जाकिर हुसेन पार्क का हुआ काया कल्प 6 सलबाद रांची इसी डाक्टर जाकिर हुसेन पार्क राजधानिवासियों के लिए खुल गया है इसके खुलते ही पार्क के रोनक एक बार फिर बढ़ने लगी है बतादे राजबहन के पास बने इस पार्क के खुलते ही बच्चों समेत बड़ों में खोब मस्ती करते दिखे CM हिमान सुरे ने ट्वीट कर काया कि राजधानी वासियों के मनलजन के लिए जब पार्क एक बार फिर खोल दिया गया है बतादे रांची नगर निगम ने आजादी के अमरित महोत्सव के तहद पार्क को 75 घंटे के अंदर काया कल्प करने का निनन लिया था PLFI सुपरीमो दिनेस गोप का साथी मनिस गोप गिरफतार जारखन की खोटी पुलिस ने PLFI के सदस मनिस गोप उर्फ महस्वर गोप को गिरफतार कर लिया है बतादेवा जर्यागर थाना छेतरे के बढ़का रेगडे तेतर टोली गाव निवासी है पुलिस ने उसे गुमला से गिरफतार किया है SP अस्तो सेखर के अनुसार मनिस गोप उर्फ महस्वर गोप PLFI परमुक दिनेश गोप की टीम का साथी सदस था किसी नराजगी को लेकर दिनेश गोप, रायस गोप और उसकी टीम द्वारा उसके साथ मारपिट की गई थी जिसके बाद वह दस्ता छोड़ कर भागा हुआ था सिम्डेगा में ड्रिलिंग कर भूमिगत पाइप लाइन से पेट्रोल चुराने का मामला सिम्डेगा जीले से गुजिरी भूमिगत पाइपलाइन से पेट्रोल चोरी करने वाले छो आरोपित गिरफतार कर लिए गये हैं बतादे सभी एक अंतरराजिये गिरों से जुड़े हैं वन पेशेवर चोरों के पास दो ट्रेंकर, जेनरेटर, पाइप, ड्रिलिंग मसींग, कटर आधी करीब दो दरजन उपकरन ब्रामत हुआ है बतादे चोरों में बंगाल के तीन, उडिसा के दो वा एक अस्थानिये सामिल हैं एसपी डाक्टर सम्स तवरेज ने बताया कि अरोपितों में उडिसा के सुन्दरगड जीले के सुरे नरायन महतो वा जगरनात बढ़ाईक कोलकत्ता के पलास नासकर, हावडा जीले के अविरुदीन मंडल वा छोटु धारा तथा सिम्डेगा जीले के बानो थाना छेत्र क सोय सेमर टोली का सुरज साहू सामिल हैं खुली जेल में भेजे जाएंगे आत्मस समर्पन करने वाले नकसली राज्य के एक लोगते हजारी वागिस्थित खुली जेल में अब वैसे सभी नक्सली भी भेजे जाएंगे जो पूलिस परसासन के सामने आत्मस समर्पन करने से विभीन जेलों में बंद हैं बता दे मुक्ष मंत्री हमनसुरेन की पहल पर एक कमिटी गठीत की गई है जो वैसे नक्सली के स्क्रेणिंग कर उन्हें खुली जेल में सब परिवार रहने की स्विक्रिती देगी राजे के विभीन जेलों में बंद ऐसे उगरवादियों की संखे करीब पचास है वैसे नक्सली खुली जेल में जाएंगे जो पूलिस परसासन के प्रतिस सकरात्मक विचार रखते हैं और जेल में रहने के दुरान उनका बेहतर आचरन रहा है BIT मेसरा के दिक्षा समारों में 35 विद्यार्थियों को गोल्ड में डल BIT मेसरा का 31 दिक्षा समारों बुद्ध्वार को होगा बतादे संस्था ने अपनी त्यारी पूरी कर ली है दिक्षा समारो में कुल 35 विद्यार्थियों को गोल्ड मेडल देने के साथ 65 Director को डिग्री बाटी जाएगी फिलहाल दिक्षा समारो को इस बार भी on-line करने का फैसला लिया गया है बता दे पिछले वर्स भी online दिक्षा समारो किया गया था ओनलाइन दिख्छांच समारों का लिंक जल्द जारी होगा SSP सुरेंदर कुमार जहां से मिला युवादास्ता का प्रतिनिदी मंडल युवादास्ता का प्रतिनिदी मंडल मंगलवार को SSP रांची सुरेंदर जहां से मिला और दुरगापुजा महतसव से लेकर विसर्जन के दोरान होने वाली समस्याओं से अउगत कराया SSP ने युवादास्ता द्वारा दिये का सेवा कारियों की जनकारी ली एवम युवादास्ता के प्रभावारियों को दुरगापुजा महतसव के दोरान मामारी को देखते वे जीला पसा संद्वारा जारी गाइडलाइन का पालन करने की अपील की उन्होंने कहा कि युवा दास्ता के सभी सदस भी सर्जन तक सक्रिये भूमका निभाएं नकसल प्रभावित इलाकों में 4G में अपग्रेड होंगे मोबाइल टावर जार्खन के नकसल प्रभावी जीलों में कनेक्टिवीटी को दुरूस्त करने के लिए सरकार ने मेगा पलान बनाया है इसके उद्धे से रेट कोरिडोर में मोबाइल नेटवर्क को उच अस्तरिये बनाने के साथ सुदरवर्ती छेत्र को इंटरनेट से भी जोड़ना है साथी सुरक्षा बलो और जीला परसासन के भी सुचनाओ के तोरित अधान परदान से बेहतर तालमेल भी बिठाया सकेगा सरकार ने युनिवर्सल सर्वीस ओबलीगेशन फंड के तहट आठ सो मोबाइल टावर्स को फोर्जी नेटवर्क में अपरेट करने का फैसला किया है ताकि मोबाइल नेटवर्क को दुरुस्त किया जा सके और कम्युनिकेशन समधी समस्याओं से निदान मिल सके धन्यवाद अवस्यक सुचना दिन भर की तमाम ख़वर को जानने के लिए साम 5 बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है जीसे देखना ना भूले साथी साथ वीडियो को एक लाइक कर अपनितोस्तों साथ सेर करना भी ना भूले धन्यवाद